इस प्रकार से रुपया इतनी तेजी से गिर नहीं सकता। क्या कारण है हिंदुस्तान का रुपया पतला होता जा रहा है?
ये वीडियो सुना आपने, प्रधानमंत्री का ये वीडियो सोशल मीडिया पर वायरल है। वो जब कह रहे थे कि रुपया जब गिरता है तो किसी देश का देश का साख गिरता है, प्रधानमंत्री का साख गिरता है, बांग्लादेश और पाकिस्तान का रुपया नहीं क्यों गिर रहा है? सोचिए, आज लगभग इक्यासी रुपए, लगभग कह रहा हूं मैं, अस्सी रुपए तिहत्तर पैसे डॉलर की कीमत हो गई है। प्रधानमंत्री का ये भाषण तब का है जब वो गुजरात के मुख्यमंत्री हुआ करते थे और सोशल मीडिया पर यह वायरल हो रहा है आज। तो खुदाई जारी है। सोचिए, टीवी अखबार ने सरेंडर कर दिया है, लेकिन प्रधानमंत्री की वो पुराने बाइटें, वो पुराना वीडियो, वो पुराना बयान ही उनकी पोल खोलने के लिए काफी है। नमस्कार, मैं shambhu kumar singh और आप देख रहे हैं National Dastak. वो तमाम बड़ी खबरें जो अभी तक सोशल मीडिया पर वायरल है, एक साथ मैं लेकर आया हूं। आज रुपए की कीमत जिस तरह से अपने रिकॉर्ड स्तर पर पहुंच गई है, अस्सी दशमलव सात तीन। सोचिए, सुधीर चौधरी तमाम पत्रकार आपको समझा देगा कि रुपए का गिरना ज्यादा अच्छा है। जो लोग डॉलर में कमाते हैं उनके लिए फायदा है, लेकिन ये समझाएंगे नहीं कि जो लोग डॉलर में सामान खरीदते हैं उनके लिए कितना महंगा है। तो टीवी अखबार को यह टास्क दिया गया है कि आप सही को गलत और गलत को सही साबित कर दें। एक दूसरा वीडियो भी बहुत ज्यादा वायरल हो रहा है, यह भी प्रधानमंत्री का ही है। मुद्दा वही है, डॉलर। तो सोचिए, जो आदमी मुख्यमंत्री था गुजरात का, जब वो प्रधानमंत्री बनना चाहते थे तो जिन जिन मुद्दों पर वो बोलते थे, महंगाई आज क्या स्थिति है, डॉलर आज क्या स्थिति है, देश की आंतरिक सुरक्षा आज क्या स्थिति है, सीमा की सुरक्षा आज क्या स्थिति है। लेकिन इस देश का टीवी और अखबार शायद ही ये सवाल पूछे और प्राइम टाइम डिबेट हो। दरअसल टीवी अखबार ने ठेका ले रखा है सरकार का और वो सरकार के प्रवक्ता हैं, उनका जनता से कोई लेना देना नहीं है। लेकिन वो तो सोशल मीडिया है जो एक एक गलतियों को पकड़ रहा है, खुदाई चल रही है। तो गुरप्रीत गैरी वालिया ने यह शेयर किया है कि 2013 वाले MODI जी कितने अच्छे थे, उनको डॉलर की कितनी चिंता थी, उनको रुपए की कितनी चिंता थी, उनको देश की कितनी चिंता थी। आप कभी सोचिएगा, ये वीडियो प्रधानमंत्री बहुत सोशल मीडिया के फैन हैं, उनके पास भी तो जाता होगा, मन महसूस कर रह जाते होंगे बेचारे। चलिए कोई नहीं, दूसरा सोशल वीडियो देखिए। राहुल गांधी लगातार छाए हुए हैं। भारत जोड़ो यात्रा में ऐसी ऐसी तस्वीरें सामने आ रही हैं, मैं बार बार कह रहा हूं, सब कुछ मैनेजमेंट है। मतलब BJP ने मीडिया मैनेजमेंट का खेल सबको सिखा दिया है, चाहे वो अब CONGRESS हो, आम आदमी पार्टी हो, और अब तो नीतीश कुमार जी भी सीख गए हैं। चार हजार लोगों को नौकरी मिल रही थी, उसका भी वीडियो बनाया गया है। खैर चलिए, नौकरी तो मिली।
तेजस्वी यादव का ये वीडियो सुनिए, सबसे ज्यादा सोशल मीडिया पर वायरल है। उन्होंने कहा है कि आरजेडी के बैनर पर संत शिरोमणि रविदास महाराज और कबीर की भी तस्वीर होगी। बाबा साहब वहां पहले से हैं, फूले पेरियार अंबेडकर पहले से हैं, कर्पूरी ठाकुर पहले से हैं, अब संत शिरोमणि रविदास और कबीर की भी तस्वीरें होंगी। और उसने तेजस्वी यादव ने एक और बात कही है, ये वीडियो एक बार सुन लीजिए।
लालू जी कभी भी सांप्रदायिक शक्तियों के सामने घुटना इन्होंने नहीं टेका, ना डरे, क्योंकि जो डरेगा वो मरेगा और जो लड़ेगा वो जीतेगा।
जो जीता जीतता वही है जो बिना डरे फिरका परस्त ताकतों से लड़ता है। गरीब और जरूरतमंदों की हम मदद करेंगे। कल लालू यादव ने साफ-साफ कहा कि न वो कभी समझौता किए हैं न करेंगे, जेल भी खटाए हैं, अब इस देश पर राज होगा बहुजनों का। एक और वीडियो देखिए, CONGRESS पार्टी, मैं बार-बार कहता हूं कि CONGRESS कई बार वही सारी गलतियां दोहराती है जो BJP करती है। इकोनॉमी की पॉलिसी हो, राम मंदिर का मुद्दा, ये सब CONGRESS का किया हुआ है। सावरकर की तस्वीरें दिखाई जा रही है, CONGRESS की भारत जोड़ो यात्रा में सावरकर की तस्वीरें हैं। मीडिया में खुशी की लहर है, उनको लग रहा है कि CONGRESS देर सवेर सही सावरकर के मुद्दे पर आ रहा है। सोचिए, और वही मीडिया जो राहुल गांधी की रैली को नहीं दिखा रहा है, भीड़ को नहीं दिखा रहा है, वो सावरकर की तस्वीर दिखा रहा है। मैं इसलिए बार-बार कहता हूं कि मीडिया की एक जाति है, एक धर्म है, उसकी विचारधारा है और वो आरएसएस BJP को सूट करता है। ये तस्वीरें सोशल मीडिया पर और ज्यादा वायरल हो रही है। पुलिस वाले सोचिए पोस्टर फाड़ रहे हैं। ये कर्नाटक की तस्वीरें हैं। पेटीएम वाला सिंबल लगा के मुख्यमंत्री का तस्वीर लगा दिया गया था कि 40% कमीशन लेते हैं मुख्यमंत्री। अब पुलिस के जरिए उसको हटाया जा रहा है। मतलब भारत में आप राजनीति भी नहीं कर सकते हैं। BJP को पूरा हक है राजनीति का। और तमाम सोशल मीडिया पर जो खबरें वायरल है वो सुनिए। और ये SANJAYSINGH हैं। प्रधानमंत्री ने कहा था कि काशी को क्योटो बना देंगे। SANJAYSINGH लगातार यूपी में नकेल कस रहे हैं और ऐसे ऐसे सवाल पूछ रहे हैं कि प्रधानमंत्री असमंजस में। मैं फिर कह रहा हूं, विपक्ष की SANJAYSINGH आम आदमी पार्टी से आप सहमत हो सकते हैं, असहमत हो सकते हैं, लेकिन विपक्ष की कोई मजबूत आवाज है तो वो SANJAYSINGH, संसद से लेकर सरहद तक। मैं फिर कह रहा हूं, एक पॉलिटिकल Reporter होने के नाते डेमोक्रेटिक सिस्टम में विपक्ष बहुत ज़रूरी है और जो बोलता है उसको आपको दिखाना पड़ेगा। हर पल आ रही है इन तस्वीरों को देखकर भाजपाइयों की बौखलाहट स्वाभाविक है। राहुल गांधी की यात्रा जैसे जैसे दिन आगे बढ़ रही है उनको जन समर्थन मिलता जा रहा है। कल्पना कीजिए, जब ये यात्रा राजस्थान आएगी, जब यूपी के बुलंदशहर में आएगी, तो किस तरह का जनसैलाब होगा। केरल से अभी निकली नहीं है यात्रा, केरल के बाद वो आंध्र प्रदेश में आएंगे, तेलंगाना में आएंगे। तो राहुल गांधी को बड़ा समर्थन मिल रहा है, राहुल गांधी का कायापलट हो रहा है। हो सकता है कि CONGRESS का भी कायापलट हो जाए। और CONGRESS में जो अंदर खाने जो रोज उनको जो लड़ाया जाता था टीवी के जरिए, अध्यक्ष कौन होगा, मुख्यमंत्री कौन होगा, इसको लेकर भी CONGRESS अब मैच्योर हो गई है। SANJAYSINGH का एक और वीडियो देखिए, कैसे बन गए Adani नंबर वन और नंबर टू, कहां से आया इतना मोटा माल, कैसे Adani अमीर हो रहे हैं। सोचिए, बैंक से वो लोन लेते हैं, फिर कंपनी खरीदते हैं, फिर उस कंपनी को बैंक में गिरवी रख देते हैं, फिर दूसरी कंपनी खरीदते हैं, फिर दूसरी कंपनी को बैंक में गिरवी रख देते हैं, फिर तीसरी कंपनी खरीदते हैं। काश आपके पास भी ऐसा दोस्त होता जो बैंक से लोन दिलवाता, फिर कंपनी खरीदवाता और फिर कंपनी गिरवी रख के दूसरी कंपनी खरीदवाता। सोचिए अगर एक बैंक भी गच्चा दे गया, जैसे आप ऐसे समझिए, आपने एक क्रेडिट कार्ड लिया है और उससे आपने एक लाख रुपए की शॉपिंग कर ली, अब एक और दूसरे बैंक का आपने क्रेडिट कार्ड ले लिया और उस बैंक का लोन चुका दिया, लेकिन फिर आप पर लोन रहा। फिर आपने तीसरा बैंक का क्रेडिट कार्ड लिया और उस बैंक का दूसरे वाले का लोन चुकाया, चौथा का लिया, तीसरे वाले का लोन चुकाया, और गलती से अगर पांचवा बैंक, आप जब लोन लेके ही लोन चुका रहे हैं, अगर किसी एक बैंक ने कर्जा देने से मना कर दिया तो आपकी पोल खुल जाएगी। Adani मामले में यही है, जितना उन पर लोन है लगभग तीन लाख करोड़ का, अगर वो फेल होते हैं तो भारत की इकॉनमी बैठ जाएगी। और ये तस्वीरें देखिए, गुजरात चुनाव में साम दाम दंड भेद सब हो रहा है। मीडिया अपने सबसे बहसीपन दौर में है। अब तो गुजरात में उन्होंने आम आदमी पार्टी को बुलाना भी गवारा नहीं समझा, उनको मना कर रहे हैं। और सोचिए, देश के सबसे बड़े बैंक फ्रॉड वाले की गिरफ्तारी हुई है, पता नहीं ये भाग कैसे नहीं पाए। माल्या, नीरव चौकसी जैसा नहीं था इनका मामला, और एक भी चैनल पर इसकी बहस नहीं हो रही है। वो खबर विस्तार से बताऊंगा। तो एबीजी ग्रुप के बैंक फ्रॉड केस, कंपनी के चीफ ऋषि अग्रवाल गिरफ्तार, तेईस हजार करोड़ के सबसे बड़े बैंक फ्रॉड का मामला। आप सोचिए, कोई इस माम इस जगह मेहता, कोई महतो, कोई जाटव, कोई गौतम, कोई मतलब कोई S C S T O B C minority का आदमी होता, इतना बड़ा फ्रॉड, तो उसकी पूरी कम्युनिटी को बदनाम कर दिया जाता। और अगर कोई मुसलमान होता इतना बड़ा बैंक फ्रॉड, तो भाई साहब पूरा मुस्लिम कम्युनिटी देशद्रोही घोषित हो जाता। ये है मीडिया की ताकत। और Ambani को लेकर एक बड़ी खबर है, उनके घर को लेकर एक खबर चल रही है कि किस तरह से उनके घर की ज़मीन जो है वो फर्जी है और सुप्रीम कोर्ट में कैसे मैनेज किया जा रहा है। और एक सॉलिसिटर जनरल ने कहा है कि हम इस मामले में नहीं जा सकते हैं, सुनवाई नहीं कर सकते हैं।
एक और फर्जी प्रचार की धज्जी उड़ी, शर्म मगर उन्हें नहीं आएगी। पेगासस का तो पता नहीं चलेगा, कोई मामला नहीं बना, लेकिन बदनाम बरखा दत्त को भी कर दिया। दिलचस्प है। तो सोचिए, जांच एजेंसी ने सुप्रीम कोर्ट में टाटा जैसे ही पीएम पीएम फंड के ट्रस्टी बने, नीरा राडिया पर से केस लिया गया है। और एयर इंडिया के वो तमाम कंपनियां फिर से बेची जा रही है जो उनकी सहायक कंपनियां थी। एयर इंडिया में जो सहायक कंपनियां थी उसको बेचा जा रहा है। पहले एयर इंडिया को बेच दिया गया है। और अंत में कल से ये सोशल मीडिया पर वायरल है, YOGI जी के एक मंत्री ने MODI जी के फोटो पर माला चढ़ा दिया। दरअसल इसका मतलब होता है कि जो आदमी दिवंगत हो गया है उस पर माला चढ़ाते, हो सकता है उनसे गलती हो गई होगी। सोशल मीडिया पर इस तरह की तस्वीरें वायरल करना ठीक नहीं है। हमारे प्रधानमंत्री 200 साल जिए, 500 साल जिए, बहुत यशस्वी हों। सवाल मुद्दों का है, व्यक्तिगत नहीं है। आप लोग अपनी प्रतिक्रिया जरूर दीजिए। क्या डॉलर की बढ़ती कीमतों के लिए कौन जिम्मेदार है? क्या देश की अर्थव्यवस्था चौपट हो गई है? बेरोजगारी, महंगाई, भुखमरी अपने चरम पर है और टीवी अखबार आपको सवाल पूछने के बदले चमचागिरी में लगा है। अपनी प्रतिक्रिया जरूर दीजिए। शुक्रिया।
National Dastak की आपसे गुजारिश है कि अगर इसको बचाना चाहते हैं तो National Dastak को सब्सक्राइब करने के लिए रेड कलर के सब्सक्राइब बटन को दबाएं, फिर बेल आइकन की घंटी दबाएं। National Dastak को बचाने के लिए बहुत ज़रूरी है कि हर खबर को शेयर करें, लाइक करें, कमेंट जरूर करें।